Hi everyone, welcome back to Shalini classes. First of all good evening to everyone. शुभ संध्या आप सभी को। कैसे हैं मेरे फ्रेंड्स? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, खूब पढ़िए, एंजॉय करिए और अच्छे नंबर ले आकर पास होकर दिखाइए मुझे कि इतनी मेहनत आपने की है, वो रिजल्ट मुझे मिलना चाहिए। मैं रिज़ल्ट को चाहूँगी, सभी से पूछूँगी, ध्यान रखिएगा कि पर्टिकुलर एक एक बंदे का नाम सहित कि मुझे चाहिए कि क्या हुआ रिज़ल्ट, इसलिए ध्यान रखिए। मैथ पे भी फोकस है, पूरे अटेंशन के साथ मैं मैथ करवाने में लगी हुई हूँ कि मैथ भी आपका हो। यूपी टेट की क्लासेस कुछ दिन डिले चलेगी, जैसे बस चार दिन नहीं, कुछ ही दिन, उसके बाद मैं प्रॉपर रफ्तार में आ जाऊंगी। बस कुछ दिन का वक्त दीजिए, थोड़ी डिस्टर्बेंस है मेरे साथ, वो जैसे सॉर्ट आउट होती है हम फिर सब कुछ करेंगे। वैसे भी इसीलिए दो क्लास बिल्कुल कर रहे हैं, उसमें गैपिंग नहीं ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर। चलिए आइए बात करते हैं। इस समय बज रहे हैं शाम के चार। ये चार बजे मैं आपकी क्लास यहाँ पर लगा रही हूँ, जिसमें मैं आपको कंप्यूटर के महत्वपूर्ण प्रश्न को संबंधित चीज़ें आपसे करवाने वाली हूँ, डिस्कस करूँगी, बताऊँगी, जैसा कि हम कल किए थे। जिन बच्चों ने वो वीडियोज़ नहीं देखी ज़रूर देखिए, टाइम पर आइए, पढ़िए, एंजॉय करिए सभी बच्चों के साथ। कोई दिक्कत होती तो पूछिए। आप जुड़े शालिनी क्लास साथ, मैं हूँ शालिनी, आपका यहाँ पर स्वागत करती हूँ। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए, वीडियोस को पूरा एंड तक देखिए, कमेंट बताइए कोई दिक्कत हो रही है, अच्छा लग रहा है तो रिप्लाई दीजिए। टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, उस टेलीग्राम ज्वाइन करने का प्रॉफिट जो पीडीएफ वगैरह रहेंगे वो सब भी मिलेंगे, जो क्वेश्चन ये सब हो रहे हैं वहाँ पे मिल जाएंगे सारे। दिया इसलिए नहीं क्योंकि पूरे एक ही साथ है ना, तो इसलिए नहीं। मैथ के क्वेश्चंस का पीडीएफ दे रही हूँ, वो आप लोग लगाइए पहले से। हम उसको जैसे मैथ के वो कुछ पेजेस दिए थे तो लगवाए ना, तो वैसे वो भी करवाएंगे। बस थोड़ा सा धैर्य रखिए, थोड़ा रुक जाइए, हम थोड़ा बिजी हैं, जैसे फ्री होते करवाएंगे। पोल्स के क्वेश्चंस इसीलिए जैसे हमको टाइम मिलता है, टाइम निर्धारित नहीं कर पाते क्योंकि उस टाइम पर नहीं कर पाते हैं, काम पड़ जाता है। जैसे हमको टाइम मिलता है पाँच दस मिनट में, हम फटाफट फटाफट जो भी मुझे रहता है कि हाँ याद है या जो भी चीज़ें हैं फटाफट करवा देते हैं, कहीं भी बैठ कर हम करवा देते हैं। तो वो एक है कि बच्चे बाद में भी देख लेगा तो उसका काम हो जाएगा। तो हर तरीके से यहाँ पर भी प्रश्न ले आ रही हूँ, वहाँ पर भी प्रश्न ले आ रही हूँ, हर चीज़ मैनेज कर रही हूँ। तो I hope आपको बस थोड़ा सा पेशेंस रखना है, मैं हर चीज़ करवा दूँगी, ठीक है। लेकिन प्रैक्टिस करिए, रिवीजन करिए, अच्छे से पढ़िए, राइटिंग वर्क करिए, सब कुछ हो जाएगा। चलिए बात करते हैं फिर आज के क्वेश्चंस की। मैंने आपको स्टार्ट किए थे क्वेश्चंस और कितने करवाए थे, ट्वेंटी फाइव ना? मैंने आपको ट्वेंटी फाइव प्रश्न करवा दिए थे। हाँ, आपको मैंने twenty five, twenty four and twenty five, हाँ फ्रेंड्स, मैंने ट्वेंटी फाइव प्रश्न आपको अल्टीमेटली पूरे करवा ही दिए। पच्चीस प्रश्न हमने कर लिया। अब आइए बात करते हैं इसके आगे के जो प्रश्न है उससे संबंधित चीज़ों को देखते हैं। एक एक प्रश्न करेंगे उसी तरीके से। सबसे पहला प्रश्न आज का है, सीपीयू में एएलयू होते हैं। सीपीयू में एएलयू होते हैं, ठीक है। आप जानते हैं कि सीपीयू भी क्या होता है और एएलयू भी क्या होता है, दोनों मैंने आपको क्लियर बताया है। अब इनसे संबंधित कुछ ऑप्शंस है वो देख लेते हैं। जैसे आइए देखते हैं ऑप्शंस क्या क्या हैं। तो सीपीयू में एएलयू होते हैं तो क्या क्या है। एएलयू में RAM space, register, byte space, इनमें से सभी। ध्यान से समझिएगा। छब्बीस प्रश्न मैं आपसे यहाँ पर पूछ रही हूँ। कह रहा है कि सीपीयू में एएलयू, सीपीयू के एएलयू में होते हैं। सीपीयू है, सीपीयू के मेन तीन पार्ट हैं, तीन मेन मुख्य अंग है, उसमें से एक होता है एएलयू। तो एएलयू के अंदर क्या होता है, एएलयू के अंदर ऐसा कौन सा मेन कंपोनेंट होता है जो काफ़ी कारगर रूप से कार्य करता है? I hope आपको नहीं पता होगा, मैं बता देती हूँ, ध्यान से देखिएगा। रैम का स्पेस एक ऑप्शन है, रजिस्टर का है, बाइट स्पेस का, इनमें से सभी, तो कौन सा होगा? तो सीपीयू का जो मेन कंपोनेंट होता है तीन, उसमें तीन में से एक होता है एएलयू। एएलयू का जो मेन अंग है जिसके अंदर सारा कार्य फंक्शनिंग होती है वो है रजिस्टर। छोटे छोटे बहुत ज़्यादा मात्रा में वहाँ पर रजिस्टर लगाए जाते हैं जिससे ये कार अच्छे से चलता है। कैलकुलेशन हुआ और भी कोई चीज़ हुई, सारे काम जो एलयू करता है वो रजिस्टर की हेल्प से लेकर करता है। तो एक प्रश्न का ऑप्शन छब्बीस में बी होगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, एक प्रश्न हो गया, आइए दूसरे पे। गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? अगर आपको गणना करनी है मतलब आपको काउंटिंग करनी है, और आपको अगर तुलना करनी है मतलब आपको कंपैरिजन करना है, तो आप कंप्यूटर के किस भाग का, ऐसे कौन से एक पार्ट का यूज़ करना चाहेंगे? डिस्क यूनिट का, मॉडम का, ए एल यू का, control. Which option is best according to all of you guys? Thirty second का काउंटडाउन। चलिए बताइए, सभी को बताना है गर्ल्स, सारी ध्यान से सुनिए, बॉयज़ भी जितने आ रहे हैं ध्यान से सुनिए। अच्छा सब्जेक्ट है, आप रिलेट कर पाएंगे क्योंकि आप लैपटॉप और मोबाइल बहुत सारे फंक्शन हैं जो सेम है, यूज़ करते हैं, और मैंने बहुत बढ़िया एक्सप्लेन किया है, ठीक है। चलिए बताइए, गणना तुलना के लिए कंप्यूटर में कौन सा भाग प्रयोग किया जाता है? Disk unit, modem, A L U, control unit. Twenty seven में क्या होगा? चलिए मैं आपको बता देती हूँ, आपका सी ऑप्शन सही हो, इनका सी सही है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमको यहाँ पर कैलकुलेशन की बात हो रही है, हमको यहाँ पर कंपैरिजन की बात हो रही, तो सी ऑप्शन बेस्ट है। आगे चलते हैं इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट। अगर जब कभी कोई ऑप्शन ना आए ना तो ये देखा करिए कि कौन कौन सा नहीं होगा, उसको पहले काट दीजिए, बाकी जो शेष लगेगा कि दो में से एक होगा, उनमें से दोनों में से कोई एक ना होगा तो नहीं आ रहा है तो तुक्का मार लीजिएगा, कभी कभार ऐसा होता है, ठीक है। फिलहाल इसमें तो पाँच ही आएगा, जैसे टेट के लिए बोल रही हूँ, सी टेट नहीं आ रहा है, अब फाइनली आ ही नहीं रहा है, तो पहले उसमें देख लो कि कौन सा कट जाएगा, तो दो तो काट दो, दो में ही कन्फ्यूजन होगी कि दो में से फिर भगवान का नाम लेके कुछ भी एक टिक कर देना जब नहीं आएगा बिल्कुल भी तरीके से, तो क्योंकि छोड़ के आने में कोई बहादुरी नहीं है। मैं TET, C TET, super TET की बात कर रही हूँ क्योंकि डेढ़ डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, माइनस मार्किंग उसमें होती नहीं है, ठीक है, टेट में और सी टेट में तो करके ज़रूर आना रहेगा, और आपके डी लेटर तो पाँच ही आएंगे। चलिए आते हैं इसी के साथ अट्ठाईस प्रश्न देखते हैं। एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इन्फॉर्मेशन में परिवर्तित करती है, यानी कि चेंज करती है, ठीक है। एक ऐसी हार्डवेयर डिवाइस का आपको नाम बताना है जो डाटा को अर्थपूर्ण इन्फॉर्मेशन को चेंज करती है। प्रोसेसर के रूप में पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन इनपुट डिवाइस के रूप में, तीसरा ऑप्शन प्रोग्राम के रूप में और चौथा ऑप्शन प्रोटेक्टर के रूप में। तो बताइए अट्ठाईस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? अट्ठाईस प्रश्न पे हम हैं, पूछ रहा है कि एक ऐसी हार्डवेयर डिवाइस कौन सी होती है जो डाटा की इन्फॉर्मेशंस को परिवर्तित करती है। तो क्या वो प्रोसेसर होता है कि आपसे डाटा लेता है, उसके इन्फॉर्मेशन को चेंज करके आपको देता है, कि वो एक इनपुट डिवाइस होती है, कि वो एक प्रोग्राम होता है, कि प्रोटेक्टर होता है? तो अट्ठाईस का एक ही ऑप्शन सही है, वो होता है प्रोसेसर, ठीक है। जैसे एक चक्की हो लगती है, आटा पीसने वाली चक्की होती है, उसमें आप गेहूं डालते हो तब आपको वो चार आठ जो है आटा पीस के मिलता है, मिलता है कि नहीं? तो जैसे चक्की जो मशीन लगी रहती है आटा पीसने वाली, वैसे प्रोसेसर भी उसमें लगा होता है। आप उसमें इनपुट देते हो तो प्रोसेसर पे काम करके आगे आपको जो है रिजल्ट दे देता है। तो सेम काम जो चक्की करती है वही सेम काम प्रोसेसर भी करता है, क्योंकि आप उसने यही हार्डवेयर डिवाइस, प्रोसेसर एक हार्डवेयर डिवाइस है जिसको हम छू सकते हैं, निकाल सकते हैं, बना सकते हैं। जैसे चक्की भी तो छू सकते हो, आटा की चक्की छू सकते हो, बिल्कुल छू सकते हो। तो आपने गेहूं को डाला, फिर मशीन काम की, आटा मिल गया। तो ऐसे हार्डवेयर डिवाइस में आप इन्फॉर्मेशन को डालते हो, इनपुट करते हो ना। मैं एग्जांपल रियल लाइफ के इसलिए देती हूँ ताकि एग्जांपल्स याद रहें, क्योंकि इतना सब्जेक्ट पढ़ना है, हर सेमेस्टर में आठ आठ सब्जेक्ट पढ़ने ही मिलते हैं। सभी आठों के सेमेस्टर के जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के सिलेबस है वो अलग अलग है, नाम वही है लेकिन लेवल का जो स्तर है वो बढ़ जाएगा। कितना याद रखें, क्या मुझे सारे याद है? नहीं याद है। हम भी ऐसा कुछ खोज रहे थे कि मुझे कोई टीचर इस तरह पढ़ाए, तो कॉलेज में तो कहीं पढ़ाई होती नहीं, किसी के, किसी की नहीं होती। तो जो पढ़ा, मेहनत किया, कुछ टीचर से मिला, कुछ अपने सीनियर से मिला, कुछ कुछ ये सीखते गए, समझते गए, ज्ञान मिल तो मिलता गया, बटोरते गए। हम ज्ञान बटोरने में बहुत आगे हैं। हम जहाँ फ़ायदा रहता है वहाँ पर झुक के हर चीज़ को सीखते हैं, क्योंकि उनसे बड़े हैं, मुझे सिखाएंगे। अब एग्जाम्पल जैसे ये सारा है तो याद है, कितना बढ़िया बता दिया, इंसान को याद आ जाएगा, याद आ जाएगा कि नहीं याद आएगा। तो ये 28 में ए हो गया। चलो 29 की बात कर लेते हैं। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग बताइए। मैं इसलिए पढ़ाती हूँ उस तरीके से कि टेट टेट तक, सी टेट तक, जब तक कि आपके एक साल डेढ़ साल के बाद आप जब भी दोगे या जो भी करोगे, दोगे तो आप इसी बार, लेकिन पहले नहीं था नियम ना, पहले आप थर्ड सेमेस्टर दे लो, थर्ड सेमेस्टर में रहो तब दे सकते हो टेट, ऐसा रूल था। तो हम लोग उतना लंबा थोड़ी याद करते, भूल जाते थे, तो इसलिए बता रहे हैं, अब तो देना ही है। प्रोसेसर के वो तीन मेन भाग बताओ क्या हैं, A L you control unit और RAM, A L U control unit register, cache control unit register, ये कैश मेमोरी होती है जिसको कैश मेमोरी भी कहते हैं, इनमें से कोई नहीं। 29 क्या होगा? 29 प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग, ठीक है, अभी तो एक बता ही दिया है, दो और दिमाग में रखना है। तो प्रोसेसर के मुख्य भाग आपको ध्यान रखना है कि ए एल यू होता है, कंट्रोल यूनिट होती है और रजिस्टर होता है। तो 29 में अगर जिसने बी बी लगाया है टिक, वो अपना बढ़िया है, उनका सही है। अब आगे बढ़ रहे हैं, इसी के साथ 30 पे चल रहे हैं। 30 प्रश्न यहाँ पर क्या है देखिए आप सभी स्क्रीन पर, आप लोग भी दो बार प्रश्न को पढ़िए फटाफट और लाइक जो ना किया हो फटाफट लाइक करिए। चलिए फटाफट यहाँ तक बात चलिए देखते हैं। 30वां प्रश्न क्या है, सीपीयू और आईओ मतलब इनपुट है, ठीक है, सीपीयू और इनपुट डिवाइस के बीच में सिग्नल्स के मूवमेंट को कंट्रोल कौन करता है? तो control unit, ALU, memory unit और इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा बताइए, थर्ड बी पे हम आ चुके हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा? एक बात ये ध्यान रखिएगा, जब बोल रही हूँ कि प्रश्न को पढ़िए, इसका मतलब आप प्रश्न को पढ़िए, क्योंकि पता है इसमें क्या पूछा कि सीपीयू और आईओ को, ठीक है, सिग्नल्स के मूवमेंट को कंट्रोल करना। जब नियंत्रित करने की बात आपको ऑप्शन में ही क्वेश्चन में बोल रहा है, तो ऑप्शन में जब कंट्रोल करने का मतलब है कि कुछ और ए एल यू कंट्रोल तो करता नहीं है, मेमोरी कंट्रोल करती नहीं, इसमें नहीं होगा, ये तो यही तो होगा, इसीलिए ए ऑप्शन आपका 30 में सही होगा, 30 में ए ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बढ़िए, कंप्यूटर में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि सीपीयू का फंक्शन क्या है? डाटा डिलीट कर देता है। क्या आपका सीपीयू ऐसा है जो आपके डाटा को डिलीट कर देता है?
इनवॉइस बनाता है। इनवॉइस मतलब समझते हैं ना, पूरी जो एक लिस्ट बनती है, क्या आया क्या गया क्या हुआ, पूरा सभी वो सा गणना या प्रोसेसिंग करता है, इनमें से कोई नहीं। तो सीपीयू करता क्या है, सीपीयू का काम क्या है बताइए, पूछा आप लोगों ने। सीपीयू का फंक्शन क्या होता है? ऐसे प्रश्न लिखने को आएगा कि सीपीयू के कोई दो फंक्शन लिखिए, कोई सीपीयू के मोई कोई दो मुख्य कार्य लिखिए। तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट क्या होता है? तो पहला ऑप्शन तो काट दो कि डाटा डिलीट कर देता है, बात गलत है, एक कट गया। इनवॉइस बनाता है, जी नहीं, कोई टैली का सॉफ्टवेयर थोड़ी है जो इनवॉइस बना रहा है, नहीं, इनमें से कोई नहीं कट जाता। बचा क्या, ये आपका सी ऑप्शन। तो यानी कि थर्टी वन में आपका सी ऑप्शन सही होगा। I hope आप सब करेक्ट जा रहे होंगे और अच्छे प्रश्न एंजॉय कर रहे होंगे। थर्टी टू देखिए, कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? कंप्यूटर में सबसे ज़्यादा प्रोसेसिंग किसमें, प्रोसेस का कार्य किसमें होता है? मदरबोर्ड में, मेमोरी में, रैम में, सीपीयू। ये भी एक बहुत यूनिक प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है। चलिए बताइए थर्टी टू में कौन सा ऑप्शन सही होगा? गलत नहीं करिएगा, I hope, मुझे उम्मीद है कि आप गलत नहीं करेंगे, सम-, समझ गए होंगे, क्योंकि ज़्यादा काम कौन कर रहा है, ज़्यादा जिम्मेदारी किसके पास है। तो चलिए मैं बता देती हूँ आप लोगों को, बेस्ट, बेस्ट ऑप्शन जो आज का है वो है सीपीयू। ठीक है, ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है क्योंकि ये मध्य में रहता है, चारों तरफ से कंट्रोल करता है। जो बीच के पिलर होते हैं, जो बीच की चीज़ें होती हैं, वो बहुत चारों तरफ से हर चीज़ को थोड़ा थोड़ा पकड़े होती हैं। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हो सीपीयू का भी वही कार्य है, ये सारी प्रोसेसिंग अधिकांश मात्रा में ज़्यादा करता है। आगे चलते हैं थर्टी थ्री, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे क्या कहा जाता है? एक ऐसा माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का ब्रेन होता है उसको क्या कहते हैं? सॉफ्टवेयर, माइक्रोचिप, मैक्रोचिप और कोई सत्य कथन, सभी सत्य कथन है, मतलब उपयुक्त ऑल सब सही है। तो थर्टी थ्री में क्या होगा? माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे हम क्या कहते हैं? जो माइक्रो प्रोसेसर आप बार बार micro processor micro processor micro processor सुन रहे हो, ये क्या है? एक कोई सॉफ्टवेयर है क्या ये? क्या मैंने ऐसा बोला है कि कभी सॉफ्टवेयर है? क्या मैंने ये बताया कि एक माइक्रोचिप है? क्या मैंने ये बताया कि मैक्रोचिप है? कि मैंने माइक्रो का मतलब और मैक्रो का मतलब पता है? पता है? माइक्रो का मतलब होता है टू स्मॉल, मैक्रो का मतलब होता है थोड़ा सा ज़्यादा। ठीक है, तो आपको बताना है कि ये क्या होगा। माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे क्या कहते हैं? तो मैं बता देती हूँ थर्टी थ्री में बी, उसको माइक्रोचिप कहते हैं। क्या कहते हैं? माइक्रोचिप, माइक्रोचिप। ठीक, थर्टी थ्री में बी। आगे चलिए, कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम, कंप्यूटर के थ्रू जो रिजल्ट या आउटपुट के रूप में प्रोड्यूस किया जाता है तो वो क्या कहलाता है? मेमोरी कहलाता है रिजल्ट के तौर पर, डाटा कहलाता है, आउटपुट कहलाता है, इनपुट कहलाता है। आप कोई चीज़ इनपुट कर रहे हो, ठीक है, आप इनपुट डिवाइस से कोई चीज़ इनपुट कर रहे हो, रिजल्ट उस पर कार्य करके कंप्यूटर के द्वारा प्रोड्यूस किया जा रहा है, आपको आउटपुट मिल रहा है, कोई भी सामान बना रहे हो, कुछ भी कर रहे हो तो वो आउटपुट कहलाएगा। थर्टी थ्री में आपका सी ऑप्शन सही है, हमें आउटपुट मिलता है। सॉरी थर्टी फोर था। थर्टी फाइव में आइए, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है, इनपुट से आउटपुट बनता है, मेमोरी की तरह, सीपीयू की तरह, इनपुट आउटपुट की तरह और पेरिफेरल्स के द्वारा। बताइए पेरिफेरल्स के द्वारा। क्या होगा, जो आप इनपुट दे रहे हो वो आउटपुट के रूप में आपको चेंज होकर मिल रहा है। क्या हो रहा है, आखिर कैसी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, किसके थ्रू हो रही है, कौन किसको कार्य को कर रहा है, कौन इसको सपोर्ट कर रहा है, समझ के चल रहा है। तो इनपुट का आउटपुट में जो रूपांतरण आप देख रहे हो वो आपका सीपीयू के थ्रू हो रहा है, क्योंकि ये इनपुट को लेता है फिर इस पर कार्य करता है। अच्छा पता है एक चीज़, जैसे आपने एक इनपुट दे दिया, फिर उसके बाद फिर दिया, फिर दिया, फिर दिया, तो ऐसा नहीं है जो आपने पहले दिया उसका रिजल्ट पहले मिलेगा, जो फिर दिया उसका रिजल्ट। ये पाइपलाइन होती है इनके पास, और ये सारा काम जो है ना ये कंट्रोल करके रखा रहता है कि पहले जिसका काम आया पहले वो टास्क होगा, फिर जिसका आया वो टास्क होगा, फिर जो आया वो टास्क होगा, ठीक है। ऐसा है जैसे लाइन लगती है, लाइन जो पहले आया पहले उसको राशन मिलेगा, उसके बाद वाले को फिर, फिर उसके बाद वाले को फिर, उसके बाद, तो वैसे ही अब लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी हैंग हो जाता है सिस्टम, क्योंकि इतना ज़्यादा इनपुट हो जाता है कि ये मैनेज नहीं कर पाता, इसीलिए इसके पास कंट्रोल यूनिट होता है। कंट्रोल यूनिट और सीपीयू दोनों मिलकर इस कार्य को मैनेज करते हैं, स्टोर करके रख लेते हैं, फिर उसको फेच करते हैं। बहुत लंबा कार्य होता है कि ऐसा नहीं है कि सारा इनपुट ले लेंगे, ये मना नहीं करते हैं कि मेरे पास ज़्यादा भी बहुत काम है, ये लेके रखते हैं, थोड़ा स्टोरेज यूनिट रखते हैं, फिर उसको जाते हैं एएलयू के पास लेके मेमोरी यूनिट के पास रख के कार्य करके तब आपको बहुत आउटपुट देते हैं, जब एक के बाद एक बहुत ज़्यादा इनपुट चला जाता है तो पाइपलाइन में लेकर रख लेते हैं। तो यही सारा कंट्रोल करने का कार्य होता है, क्योंकि वहाँ पर बल्कि और मैसी ना हो जाए कि पहले कौन सा मिला था बाद में कौन सा मिला था, ठीक है। समझ पा रहे हैं कुछ बातें? आगे बढ़िए। सीपीयू का मुख्य घटक क्या होता है? Control unit, memory, arithmetic logical unit, ये सभी। तो ये प्रश्न मैंने आपको पोल्स में भी बहुत बार करवाए हैं, पढ़ाते वक्त बताया है, कई बार बताया भी है, टेस्ट में भी लिया है कि सीपीयू के तीन मुख्य घटक होते हैं। ये तीन संख्या याद रखिएगा। तो ये एक सीयू होता है, एक एमयू होता है और एक एएलयू होता है। ये ध्यान रखना है कि सीपीयू के जो तीन मुख्य घटक होते हैं वो थ्री यू होता है, बस CPU, MU, CPU, ALU, MU, U U U U, ठीक। तो ये थर्टी सिक्स में थ्री, बेस्ट बेस्ट तरीके से जितना हो रहा है उतना बता दे रही हूँ आपको, ठीक है। यहाँ तक क्लियर? थर्टी सिक्स पे हम आ चुके हैं, आगे बढ़े। चलिए, कंप्यूटर की क्षमता, इसकी जो कैपेसिटी होती है वो क्या है? निम्न होती है। कंप्यूटर की क्षमता है वो क्या निम्न है, क्या वो बहुत उच्च है, सीमित है, असीमित है? आप बताइए क्या होगा। कंप्यूटर की जो क्षमता होती है वो हर एक, हर चाहे स्टोर करने की हो, कार्य करने की हो, क्या कहोगे आप? तो क्षमता का मतलब यहाँ पे जानते हो कैसे आप मानोगे, कैपेसिटी मतलब, अ, रखने की क्षमता का जो शब्द होता है वो रखना होता है, मेनली रखना होता है कोई चीज़ एक प्रकार से। तो कंप्यूटर की रखने की क्षमता, कंप्यूटर में चाहे आप पिक्चर डालो, चाहे गाना डालो, मूवी डालो, कुछ भी डालो, आप उसमें रखते हो स्टोर करके ना, तो वो कितनी होती है, क्या छोटी होती है, बहुत निम्न होती है, कम होती है, स्पेस ज़्यादा नहीं होता है, कि बहुत ज़्यादा हाई होती है, या सीमित होती है, फिक्स्ड होती है, या असीमित होती है, अनलिमिटेड होती है, भरे जाओ भरे जाओ भरे जाओ भरे जाओ भरे जाओ, इस तरीके से क्या होती है। चलिए मैं बता देती हूँ। तो कंप्यूटर में जो स्टोरेज डिवाइस लगी होती है, आपके चीज़ों को रखने की क्षमता वो सीमित होती है, क्योंकि आप जो है चार जी बी के रैम का कंप्यूटर ले रहे हो, रैम रोम चार जी बी है, आठ जी बी का ले रहे हो, एक टी बी का लैपटॉप ले रहे हो, दो टी बी का ले रहे हो, चौंसठ जी बी का रैम ले रहे हो, तो उसके हिसाब से स्टोरेज रहेगा। जितना जी बी का आप लोगे उतना ज़्यादा क्षमता में आप रख सकते हो। तो मेनली चौंसठ जी बी लोग यूज़ करते हैं, बत्तीस जी बी यूज़ करते हैं, रैम रोम लेते हैं, या एक टी बी एक टेराबाइट लेते हैं, दो टेराबाइट लेते हैं, जिसका जितना काम रहता है, जिसके पास जो स्टोर करना रहता है उस हिसाब से लेता है। तो ये सीमित होती है, फिक्स्ड है, आप जितना उसमें लोगे उतना ही आप स्टोर करके रख सकते हो। अगर आपको और ज़्यादा स्टोर करना है तो बाहर से फिर हार्ड डिस्क खरीदो, पाँच छः हज़ार रुपये की स्टार्ट मिनिमम प्राइस है, सबसे कम वाली हार्ड डिस्क। उसके ऊपर जाओगे तो दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार तक की हार्ड डिस्क आती है। लोग उसको एक पोर्ट केबल होता है उससे लेके जब कम पड़ जाता है स्पेस लैपटॉप में तो हार्ड डिस्क में लेकर रख लेते हैं। ये एक दूसरा साधन है, ठीक है। चलिए, तो मैंने आपको ये भी बता दिया भाई, जितना बड़ा घर बनवाएंगे आप, एक स्टोर रूम बनवाएंगे, उतना ही रख देंगे कि बस आपका घर बन गया, दूसरे की दीवार को थोड़ा सा खिसका देंगे, नहीं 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 हम थोड़ा और रखेंगे, ऐसा थोड़ी हो सकता है। जो आप स्टोर रूम का कमरा जितना बड़ा बनवाए उतना तो आप उसमें काम कर सकते हो कि आप या तो बाहर रख लो अपने घर में, या तो फिर जो है मैनेज करो, क्या कर सकते हो। तो वही चीज़ है। चलो थर्टी एट में आइए, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? मानव, कृत्रिम, शुद्ध, अन्य। बहुत बढ़िया है ये भी। बताइए थर्टी एट फ्री के प्रश्न है। तो कंप्यूटर की जो बुद्धि होती है, जितनी इंटेलिजेंट पावर है वो क्या ही है? कृत्रिम है, आर्टिफिशियल, मैन मेड है ना, उसको तो हमने बनाया है, जितना हम देंगे उतना उसके बाद एक्सेस रहेगा। जैसे रोबोट है, रोबोट क्या है, जितना हमारे पास हम उसको जितना एक्सेस देंगे वो उतना ही तो करेगा, इससे ज़्यादा थोड़ी कर सकता है। तो कंप्यूटर की जो बुद्धि होती है वो आर्टिफिशियल होती है, टेम्प्रोरी होती है, परमानेंट नहीं होती, एक प्रकार से ये भी कह सकते हैं। थर्टी नाइन, कंप्यूटर में सूचना किसे कहा जाता है? कंप्यूटर जो होता है उसमें इंफॉर्मेशन किसे कहते हैं हम? डाटा को, संख्या को, एकत्रित एक डाटा को, ये सभी। सूचना का मतलब क्या है? जो हम कहते हैं इनपुट दे रहे हैं, इनपुट दे रहे हैं, डाटा दे रहे हैं, डाटा दे रहे हैं, क्या डाटा दे रहे हो, डाटा क्या, आखिर डाटा क्या है? दिखता है कहीं बाहर मिलता है, भाई साहब डाटा दे दो, खरीदने जाओगे डाटा पाँच रुपये में डाटा दे दो, नहीं ना। चलिए पाँच रुपये की बात आ गई। ऐसे मैं ट्वेल्थ में थी और एक बच्चा है कोई था, हम लोग नहीं बॉयज़ बता रहे थे, कोचिंग का टाइम था कि हाँ गया था कोई बच्चा है नाई के पास बाल कटवाने, ठीक है। तो उसके पास जब कटवा वटवा लिया तो शायद पाँच रुपये उसको वापस करना था <laughs> तो नाई के पास पाँच रुपये नहीं थे उसको देने के लिए, तो कहा कि मेरे पास नहीं है, नहीं कर सकते। तो उसने कहा कि अच्छा एक काम करो, पाँच रुपये के बाल और काट दो। <laughs> ये बहुत समय पहले की बात है, अब पाँच रुपये मुझसे निकला इसलिए मुझे याद आ गया फ़िलहाल, सोच सकते हैं। हम्म, एक इंटरेस्टिंग पॉइंट था जो पीछे कहीं मैं <laughs> बैठ जाती है दिमाग में। चलो कोई बात नहीं, आते हैं प्रश्न पर। तो थर्टी नाइन जो हम पढ़ रहे थे, यहाँ पर एक एकत्रित डाटा को, मतलब इन्फॉर्मेशन क्या है जो हम डाटा को कलेक्ट करके रखे हैं। यहाँ तक बातें समझ में आई सिंपल तरीके से। थर्टी नाइन में सी ऑप्शन सही हुआ, ठीक है। चलो मज़ा आया कि नहीं चुटकुला सुन के? नहीं चुटकुला नहीं, रियल था। चलो फोर्टी पे आ जाओ। चुटकुला ऐसा नहीं है, मैं चुटकुला नहीं देती कभी, वो रियल था तब की बात है। और फोर्टी पे आओ।
कंप्यूटर में डाटा किसे कहा जाता है? कंप्यूटर में डाटा किसको कहते हैं? चिन्ह को कहते हैं, चिन्ह को कहते हैं, संख्या को, दी गई सूचना को, चिन्ह और संख्यात्मक सूचना को। चालीस में क्या होगा? तो चालीस में आपका बेस्ट ऑप्शन जो है वो चिन्ह है, चिन्ह और सूचनात्मक सूचनाएं, संख्यात्मक सूचनाएं। कोई set of amount of data, data जैसे कि फ्रेंड जैसे बड़ा बड़ा शोरूम है तो कितना सामान आया, कितना गया, कितना हमको दोबारा उनको वापस करना है, या कुछ भी काम है, कितनी एंट्री हुई, कितना माल गया, कितना बिका, तो संख्या के रूप में जो रहता है, या कितना लगना है, इन लागत कितनी लग रही है, क्या कैसा हो रहा है, कितना रुपए खर्च कर रहा है, तो इन सब के जो चिन्ह है या संख्या के रूप में लिख कर रखे गए वही सारे डाटा होते हैं। ठीक है, आगे चलो देखते हैं नेक्स्ट फोर्टी वन, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके थ्रू होता है? Memory storage CPU input output unit के द्वारा। तो फोर्टी वन में क्या होगा? देखो प्रश्न एक ही है, बस घुमा घुमा के पूछता है, कभी कुछ कभी कुछ। तो यहाँ पर देखिए इनपुट से आउटपुट में फिर चेंज कर रहा है, तो आप देख सकते हो कि सीपीयू को मैंने बताया कि ये इनपुट से आउटपुट में आपके चेंजेस ला देता है। क्यों फ्रेंड, सही है ना बात? चलो आगे आ जाओ, सबके कितने सही हो रहे हैं ये भी आप बताना। इतनी मेहनत चाह कर रहे हैं तो रिजल्ट चाहिए मुझे सभी का, बताइए क्या होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या होता है? डाटा प्रोसेसिंग का मतलब क्या है? गणना कार्य करना, बी ऑप्शन डाटा का संग्रह करना, सी ऑप्शन है कंप्यूटर की कार्यप्रणाली और वाणिज्यिक यानी कि वो जो व्यवसाय वाले उपयोग की जानकारी के लिए तैयार करना। तो आप 43 में यहाँ पर क्या बताओगे, क्या बेस्ट है? ठीक है, तो यहाँ पर बताइए क्या डाटा प्रोसेसिंग का, का मतलब क्या होता है? गणना के कार्य करना मतलब कैलकुलेशन करना, सिर्फ डाटा को कलेक्ट करके रखना, बी ऑप्शन कंप्यूटर की कार्यप्रणाली वगैरह सब कुछ देखना, सिस्टम ये सब और उपयोगों के लिए जानकारी को तैयार करना। तो डाटा का जो एक डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ का मतलब होता है कुछ नहीं, उपयोगों के लिए जानकारी को तैयार करना। आप प्रोसेस कर रहे हो, काम को प्रोसेस कर रहे हो, जो भी आपको जिससे भी संबंधित किसी सेक्टर से संबंधित कार्य आ रहा है उस पर आप प्रोसेस करके उसकी जानकारी को तैयार कर रहे हो, तो आपका यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ 44 देखते हैं, प्रथम गणना यंत्र कौन सा है? कैलकुलेटर, डिफरेंस इंजन, अबेकस और घड़ी। तो 44 में आपको पता है अबेकस होता है, ठीक है। 44 में सी, टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, बहुत बार पढ़ा है हमने। 45 में आइए, पैक-मैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना था? बैंक के लिए, शेयर बाजार के लिए, खेल के लिए, पुस्तक प्रकाशन के लिए। एक पैक-मैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर भी बना था, तो ये किस काम के लिए बनाया गया था, किस पर्पज़ के लिए इसको यूज़ किया गया था? तो 45 को मैं बता देती हूँ, नया प्रश्न नहीं जानती हूँ, खेल से संबंधित ये कंप्यूटर बनाया गया, स्पेशली खेल के लिए बनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किसने प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर का निर्माण किया? मैकेनिकल कंप्यूटर, इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर सब अलग अलग है, तो ऐसा कौन सा बंदा है, ठीक है, जिसने पहली बार बनाया था? तो जॉन मैकाउली, माउकली और बेल्स पास्कल हैं, और जो है हार्वर्ड आइकन है, इनमें से कोई नहीं। तो चलिए मैं बता देती हूँ क्या लग रहा है। ये मैंने एक बार पढ़ाया है, शायद बताया भी था, नहीं बताया तो ध्यान से अभी, इसीलिए तो कहती कुछ ये जैसे प्रश्न में छूट जाती हैं जो सिलेबस में नहीं है लेकिन आ जाती है। तो मैंने हमेशा कहा है कि उनको हम प्रश्न में करवा देंगे, तो प्रश्न में करवा रहे हैं। मतलब मैकेनिकल कंप्यूटर कौन बनाया, इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर कौन बनाया, पहला कौन सा था, तो ये सब प्रश्न बनता है। तो 46 में यहाँ पे बी ऑप्शन सही है, बेल्स पास्कल ने पहली बार मैकेनिकल कंप्यूटर का निर्माण किया था। आगे बढ़ते हैं 47 पे, सामान्य रूप से प्रयुक्त किए जाने वाला कंप्यूटर कौन सा है जो on the basis of general use, digital computer, optical, hybrid, analogue. बताइए क्या होगा 47 में कौन सा ऑप्शन सही होगा? सामान्य रूप से जो प्रयुक्त किए जाने वाला एक कंप्यूटर है वो क्या है? तो क्या लगता है कि जिसको बहुत डेली पर्पज, सामान्य का मतलब है जो डेली यूज़ हो रहा है, सबके घर में यूज़ हो रहा है, सब जगह यूज़ हो रहा है, यूज़र फ्रेंडली है, सब आसानी से यूज़ कर पा रहे हैं, उस पर वर्क कर पा रहे हैं, बढ़िया है, चलाने में अच्छा है, काम में उपयोगी है, तो वो है डिजिटल कंप्यूटर, जिसको सभी यूज़ कर रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से, और एक्सेसिबल भी है, प्रॉफिटेबल भी है, सस्ता भी है, मार्केट में अवेलेबल है, और कुछ रिपेयरिंग का काम होता है तो वो भी हो जाता है। आगे बढ़ते हैं 48, कंप्यूटर की घड़ी की स्पीड की गणना किसमें की? कंप्यूटर में घड़ी लगी होती है, हाँ ऑफकोर्स लगी होती है, तो इसकी स्पीड की गणना किसमें होती है? बिट में, मेगाबाइट में, गीगाबाइट में? इनमें से बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा, अच्छे से पढ़िए तब करेंगे। Thirty second, do it fast. चलिए चलिए फटाफट चलिए, और लाइक भी करके आइए जिन्होंने नहीं लाइक किया है। मैं भी दो मिनट रुकना चाहती हूँ, दो सेकेंड रुकना चाहती हूँ। चलिए फटाफट लाइक करके आइए, जाइए, पहले पहले लाइक करेंगे तब आपको प्रश्न करवाएंगे। फटाफट कर, करवा रहे हैं। आज के प्रश्न भाड़ू हैं, अच्छे प्रश्न हैं, हम इस तरह से करवाएंगे। मैंने 105, 104 प्रश्न के पीडीएफ बनाए हुए हैं, तो आपको मैं ऐसे करवाती रहूँगी, ठीक है। लाइक कर दिया, I hope कर दिया होगा। चलें आगे बढ़ें। चलिए 48 प्रश्न जो मैंने आपसे पूछा था, कह रहा था यहाँ पर है कि कंप्यूटर की घड़ी की जो स्पीड, कंप्यूटर में घड़ी लगी होती है क्लॉक, उसकी जो स्पीड की कैलकुलेशन होती है वो मेगाबाइट में होती है। किसमें? मेगाबाइट में, एमबी में होती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं। 49 आइए, मदरबोर्ड में क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू के द्वारा दूसरे पुर्जों में जोड़ता है? मदरबोर्ड में ऐसा क्या लगा रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे जो कंपोनेंट होते हैं, पुर्जे मतलब दूसरे जो वर्किंग ट्रांजिस्टर, रजिस्टर और भी जो कुछ लगाया गया रहता है, टर्मिनल वगैरह, उसको जोड़ता है। तो प्राइमरी मेमोरी होती है इस वजह से, सिस्टम बस होता है इस वजह से, एएलयू होता है इस वजह से, इनपुट होता है इस वजह से। बहुत बढ़िया प्रश्न है, पढ़ाया हुआ है, सिलेबस में है, सिलेबस में दिया गया और हम भी पढ़ाए हैं। तो बताइए आपका 49 में क्या सही होगा? मदरबोर्ड में ऐसा क्या लगा रहता है जो सीपीयू को जो और छोटे-छोटे कंपोनेंट लगे रहते हैं उनके साथ जाकर उनको वाइंड अप करता है, टचअप में बनाया रहता है कि कोई सर्किट होगी, फॉल्ट होगी, हम पकड़ लेंगे, कर लेंगे। तो क्या वो प्राइमरी मेमोरी होती है जिसके द्वारा ये सिस्टम बनाते हैं, या सिस्टम बस होता है, एएलयू? चलिए मैं बता देती हूँ, इसका राइट आंसर है सिस्टम बस। आपको मैंने टोपोलॉजी पढ़ाई है, तो ये बस टोपोलॉजी है जिसमें वो एक ही जगह पे जो है तार बिछा रहता है, वहाँ से ये भी लिंक, ये भी लिंक, ये भी लिंक, ये भी, तो वो बस जो टोपोलॉजी है वो वहाँ पर भी कभी-कभी ये मदरबोर्ड वगैरह में भी इस्तेमाल की जाती है, ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ नेटवर्क में भी में ही इस्तेमाल की जाए, ठीक है। नेक्स्ट आइए फिफ्टी, किसका प्रयोग उपयोग करते हुए पहला कंप्यूटर का प्रोग्राम किया गया था, मतलब किस लैंग्वेज का प्रयोग करके पहले कंप्यूटर को बनाया गया था। तो machine language, source code, object को, को कार्ड और असेंबली लैंग्वेज। जल्दी बताइए। आज पचास ही प्रश्न मैं करवाने को सोची हूँ, पच्चीस पच्चीस बांट दिया है, तो पच्चीस कल पच्चीस परसों, ऐसे करके मैं दो दिन आपकी कंप्यूटर की और करवा दूंगी ताकि आपका क्लास हो जाए। चलो बता दो क्या होगा फिफ्टी में, क्या सही होगा। चलिए मैं बता देती हूँ कि सबसे पहले जब कंप्यूटर वगैरह बनता था ना, तो वहाँ पर मशीन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता था, जो कि कोड के रूप में होती थी, ठीक है, कोड के रूप में होती थी। तो ये आपका राइट आंसर है फिफ्टी में ए। आज की क्लास को मैं यहीं पर ओवर करना चाहती हूँ। पचास प्रश्न में आपके हो गए, ये क्लास आपकी हो गई। नेक्स्ट क्लास आपको पाँच बजे फिर मिलेगी। अपनी पाँच बजे क्लास को आप लोग मिस कर रहे हैं, जो कि मैं मैथ की कर रही हूँ, तो ये गलत बात है। कोशिश करिए कि आइए, मैं जब पंचुअलिटी के साथ कार्य कर रही हूँ, जबकि बहुत मैं चाहती तो बंद करती थी, क्योंकि मुझे कहा गया कि थोड़ी देर बंद कर दो, लेकिन फिर भी मैंने कहा नहीं, बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं, थोड़ा सा वक्त निकाल के करते हैं, तो कर रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ कि उस क्लास को भी टाइम से देखिए, समझिए, कोई प्रॉब्लम होती है पूछिए। हम आपकी जो प्रॉब्लम्स है वो देख रहे हैं, कमेंट में पड़ी हुई है, हम बस थोड़ा सा दिन दीजिए मुझे, ये क्लास जो पढ़ा रहे हैं कम से कम वो तो तैयार करिए, बाकी चीज़ें सब करवा देंगे, ठीक है। मैथ बेस्ट है, उस पर टारगेट में वहाँ पर भी भेज रही हूँ, टेलीग्राम पर भी करवा रही हूँ, यहाँ पर भी लेके फ्रेंड्स इंसान हूँ, थोड़ा सा वक्त दीजिए, समझिए, टच में रहिए, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। जितना हो सके उतना झूम के शेयर करवाइए चैनल को, जितना सब कुछ अच्छा होगा, खुशियाँ रहेंगी तो अच्छे से एंजॉयमेंट में कार्य होगा, थोड़ा बहुत जो जो देख लेंगे, ठीक है। चलिए इसी के साथ फिर मिलते हैं हम कल, आपको करवाएंगे कंप्यूटर के प्रश्न फिर कल, और इसके बाद नेक्स्ट क्लास जो पाँच बजे वाली होती है वो सेम टाइम पर होगी। आइए देखिए, एंजॉय करिए, कोई प्रॉब्लम होती है तो बताइएगा, हम मिलेंगे आपको जल्दी ही, लाइव भी आएंगे, बस थोड़ा सा फ्री हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon, best of luck.